हलो सुना आलेकुम दोस्तों वैर, क्या हाल है? आज की इस वीडियो में हम KARAACHI INTERBANK OFFER RATE एन कि KYBER के बारे में DISCUSSION करेंगे ठीक है? So, Kyber what is Kyber? पहले इसका थोड़ा BRIEF INDRODUCTION ले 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 लेते हैं कराची INTERBANK OFFER RATE is an interest rate for the unsecured borrowings and lending among banks इसके अगर हम सिंपल शॉट डेफिनिशन ले तो यह हो सकती है अब यह वह इंट्रस रेट होता है ठीक है इंट्रस रेट की तरह एक रेट होता है जिस पर बैंक्स जो है वह ओवर नाइट अपने एक दूसरे को बॉरॉइंग्स या लेंडिंग करती है ठीक है पैसे और पैस जो हो कंजूमर को लोनाओट करती है मनी तो यह होता है कि वह काईबोर प्लस इंट्रस रेट फिर चार्ज करती है ठीक है और वह हम देखेंगे कि उसको जो फाइनशल लेंग्वेश में या बैंकर की लेंग्वेश में किस तरह बोल सकते हैं ठीक है तो यहां पर आगर आप टैने टाइम के लिए यह लेंड आउट किये गाएं ठीक है परसे तो यह बिल्कुल लोन होता है निकी बोर्विंग नहीं देती यानिक कोई सिक्यूर्टी वगरा जमा नहीं कराती यानिक कोई गिर्वी चीज नहीं रखवाती ठीक है इन सिंपल के गिर्वी कुछ भी नही कोई यानिक कोई आपे मुर्गेज का सिस्टम नहीं होता है अब यह रेपो मार्केट से किसना इस डिफर करते है यह रिपर्चेजिजिंग मार्की तीक है एप रेपो रेट उस्पटी ओवरनाइट बोर्विंग सुद्टी तो रेपो रेट जो होते हैं वो सिक्योर्ट होत जो कि बिट प्रैस है यहां पर इस प्रैस पर प्रैस को फर करती है है तो तो अगर सब्सक्राइन को लोन लेना होगा तो बैंक बिट प्रैस सद्वर से आपके सामने रख देगी तो देगे हैं पर बैंक यह 6.83 पर इंटरस रेट पर बैंक जो है वो लोन लेगी आपसे तिक है और अगर बैंक को लोन देना होगा आपको तो फिर आपसे जादा चार्ज करें ओफर ठीक है जो कि 7.54 ठीक है 7.51 तो बेडर ओफर बैसे की यह चीज बता रहे होते हैं ठीक है नौर अम इसको फथर इसके बार में और जादे इंपरमेशन लेते हैं ठीक हैSo now let's let see how does it calculate it ixa उसरी बाड भीर इंटर सचिता करती है यह कौन कल्क रॉलीटित र्दा कन सी बारिया को कह सी बोडय है जो किसको क्ट्लीट करती है तो so it is usually calculated in the city where the financial markets are located and where every bank's head office is located for Pakistan it is Kara Oke and for United Kingdom it is London लेकिन जो लंडन में जो rate चलता है LIBOR ठीक है London Interbank Offering Rate ठीक है So जो LIBOR है वो बैसिकली वो बैसिकली सिर्फ लंडन में और भी तमाम जगाहों पे चलता है और इसके अंदर डिफेर्ट डिफेर्ट करन्सी इंख्रीव होती है ठीक है लाइबोर में ठीक है तो यहां पर एक कोशन करने वाली बात यह के काईबोर क्यों वाई काईबोर आईबोर क्यों नहीं हो सकता है सलामाबाद Interbank असलामाबाद Interbank Offering Rate क्यों नहीं हो सकता है क्योंकि कराची में जितनी भी बैंक्स है ना बड़ी बड़ी उनके जो Head Offices है जिसे HBL का Head Office, UPL का Head Office, Mizan Bank का Head Office यह तमाम बैंक्स के यह सब बैंक्स के Head Office कराची में लोकेट करते हैं ठीक अब जहां पर Head Office लोकेट करते हैं तो वहीं उसी सिटी पही यह सारी मीटिंग में डिसाइड करते हैं कया QIBO Rate के वन जाहिए ठीक अब यह कैसे होता है हम बैशिकलिय अब यह जानेगे बूस सिसकेल केटिंअ इसकेलेट बाई G कैषडि बैश्रम fussot भी इसकेशाओ फूल बड़ी व्हारेट मीटिस उसकेलेट क्या की पर्कावकभरे उसकेट मीटने हैं सब्सक्राइब और इंटी निंग पर प्रियुक्ट था इंट स्थान पर इसायद ये उट नियुक्ट टीटिक है कि तो क्या हुआ कि ये तो काफी मतलब काफी है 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 ऐठीकड के हार जगा है पर डिफ लिट्ट रहेट से फिर competition भी आ गया ठीक है तो फिर ये डिसाइड वा कि एक ही रेट सिमिलर रेट होगा जसे पे लेंडिंग और बॉर्विंग होगी ठीक है अन्सेक्यूर्ड लोंस की थी सबसाइड बैंक से पूछते कि उनका इंत्रस्टरेट कियाいます क्या interest rate चल रहा है फिर उन सब जो भी interest rate वो बैंक सोनको बताती है step bank of Pakistan को step bank of Pakistan का average निकाल देती है ठीक है for example के एक UBL bank उसने बोला कि मेरा 4% है ठीक है फिर हमारे पास एक HBL bank उसने बोला मेरा 5% है ठीक है पिर हमारे पास मिजान बैंक है तो इसने बोला कि मेरा जो है वो लेट सपोस्स परसेंट है तो मिजान बैंक क्या करेगा इन तीनों को डिवाड कर देगा थी तो उसका एवरेज आ जाएगा टीज तो एवरेज क्या होगा फाइफ परसेंट ठीक इसता यह कि क्यों कर दों इसको मेंज इसको फैनाच का में जान्य जबन में कि-स इससे इस तरह शावार करते हैं तो इससे जब्हीं बैंक आप कंजूमर को ओफर करते हैं तो बैंक बोलती है चार्ज करेंगे तो इसका सिंपल मतलब या कि 2% और फाइफ परसेंट 500 बिसट्राइस पोंड परसेंट का 5% तिके सिंपल मतलब यानिके काइबूर एक काइबूर एक जो भी रेट चल रहा है लेट सबस्के यह 5% चल रहा है फिकाइबूर का रेट ठीक है और फिर कहा कि काइ 5% plus 2 that is 7% इसी तेहें 400 basis point का 4% और 500 basis point का 5% तो इसी के साथ में उमीद करता हूं आपको यह काई बोर का concept clear हो गया होगा और basically kyber हमारे पर काफी काफी effect करता है derivative market में भी काफी लोग जो है इसको एक तरह से वो मानते हैं risk-free rate of return काईबोर को माना जाता है और इसके business पे वो अपना risk को return computation करते हैं तो बेराल इसकी अगर हम deep में या depth में जाएंगे तो यह काफी बड़ा एक topic है ठीक है और अभी के लिए है क्योंकि मुझे इसको काफी simple करके या short करके समझाना था तो मैने अभी के लिए यहां पर यह वीडियो खतम करता हूं ठीक है so have a great day thank you very much for watching this video and Allah Hafiz